तो यो व्हाट्सअप गाइस, क्या हाल चाल। तो आगे हम एक और नई वीडियो के साथ और आज की शुरू में बात करने वाले कि अपने स्मार्टफोन को एक नया लुक कैसे दे और अपने स्मार्टफोन को यार स्टाइलिश में कैसे कन्वर्ट करें। जैसे आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, अगर आप भी कुछ इस तरह का भाई अपने स्मार्टफोन को एक नया लुक देना चाहते हो और भाई सच में कर रहा हूँ ये वाला एप्लीकेशन ना बहुत ही ज़्यादा ढूंढने पर मिला है, तो यार वीडियो को पूरा देखना। और अगर आप इस एप्लीकेशन को एक बार यूज करोगे तो भाई आपको बहुत ही ज़्यादा मजा आने वाला है। मतलब कि पूरा का पूरा फ़ोन का जो स्टाइल है ना पूरा का पूरा चेंज हो जाता है, एक नया और अच्छा लुक आपके फ़ोन में देखने को मिलता है। तो वीडियो को पूरा देखो, सब कुछ बताऊंगा। वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लो और चलो यार वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स चलिए बात कर लेते हैं कि अपने स्मार्टफोन को यार स्टाइलिश में कन्वर्ट कैसे करेंगे। तो यार इसके लिए आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना पड़ेगा। एप्लीकेशन का लिंक आपको नहीं मिलेगा, लास्ट बता दूंगा कैसे डाउनलोड करना है। तो वीडियो को पूरा देखो, कैसे यूज करना है वो आपको बता देता हूँ। एप्लीकेशन को जब डाउनलोड करके ओपन करोगे तो कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा, आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना पड़ेगा। तो देखो यार मतलब कि फोन का लुक यहीं पर आप मतलब कि पूरा का पूरा चेंज हो गया। मतलब हमारा नॉर्मल फोन कैसा रहता है और देखो ये वाला फोन कुछ इस तरह हो गया। यहीं पर आपको सब कुछ दिख रहा है। और भाई यहाँ पर ना देखने में भाई बहुत ज़्यादा मस्त लगता है, सच में कराऊँ। आप यहाँ कस्टमाइज भी कर सकते हो अपने हिसाब से। यहाँ पर आपके तीन मतलब छः सात एप्लीकेशन हो जाते हैं। यहाँ पर देखिए बैटरी पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको मतलब बैटरी ओपन हो जाएगा। और यहाँ पर देखिए गूगल इंटरटेनमेंट, मैप, फोटोज, फोटोज पर क्लिक करूँगा तो मेरा फोटोज एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा। और यहीं पर अगर वीदर पे क्लिक करता हूँ देखो यहाँ पर मेरा ये ओपन हो जाएगा। और यहाँ पर देखो न्यू यॉर्क फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको सेटिंग का ऑप्शन मिलता है, आपके फ़ोन में कितना मेमोरी है वो भी आपको दिखा देता है। और यहाँ पर देखो सभी एप्लीकेशन यहाँ पर शो हो जाते हैं। सच में अगर आप बेस्ट एप्लीकेशन, अब आपको करना क्या पड़ेगा, सेटिंग पे क्लिक करना पड़ेगा। यहाँ पर अगर आप कलर चेंज करना चाहो तो यहीं से आप कलर भी चेंज कर सकते हो। तो देखो कलर भी यहाँ पर चेंज हो जाएगा और देखने में सच में बहुत ज़्यादा मस्त लगेगा। फिर से सेटिंग पे क्लिक करो, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा वॉलपेपर का, यहाँ से आप वॉलपेपर भी सिलेक्ट कर सकते हो और यहाँ सिंपल वॉलपेपर भी यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हो। और फ्रेंड्स बैक चल के आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर देखो सेलेक्ट फ्रॉम गैलरी, यहाँ पर आप गैलरी से अपना फोटो भी यहाँ पर लगा सकते हो। और फ्रेंड्स यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाता है आइकन पैक, यहाँ पर आपको देखो एंड्रॉयड पर रखना पड़ेगा तो एप्लीकेशन का जो लोगो है ना वो शो होगा, नहीं तो शो नहीं होता है। अब उसके बाद आपको थोड़ा सा फिर से सेटिंग में क्लिक करना पड़ेगा। यहाँ पे फॉन्ट टाइप का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पर आप फॉन्ट का मतलब स्टाइल चेंज कर सकते हो, किस स्टाइल में आप रखना चाहते हो। उसका फ्रेंड्स यहाँ पर आपको देखिए आइकन पैक का ऑप्शन मिलता है, सॉरी यार यहाँ पे देखो आइकन पैक ये तो आपको बता दिया। और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाता है फॉन्ट साइज का और वॉइस असिस्टेंट का मिलता है, मेमोरी बूस्टर बूस्ट का, इस पर क्लिक करो और अपने मेमोरी को बूस्ट कर दो, या जो क्लीन मतलब कुछ कचरा होगा ना वो सब साफ कर देगा। डन पे क्लिक कर दो। अब देखो यहाँ पर आपको करना क्या पड़ेगा, यहाँ पर देखो और ऑप्शन मिल जाता है हिडन ऐप, यहाँ पर आप किसी भी एप्लीकेशन को हाइड भी कर सकते हो। किसी बंदे को मतलब जैसे मान लो पबजी आप खेलते हो, आपको घर वालों को पसंद है तो आप इसको हाइड कर दो, घर वालों को नहीं दिखेगा, सिर्फ आपको दिखेगा, कुछ भी आप, आप समझ सकते हो। और उसके बाद यहाँ पर आपको देखो लॉक ऐप, आप किसी एप्लीकेशन को लॉक भी यहीं से कर सकते हो। पेज का एनिमेशन अगर आप चेंज करना चाहो तो यहाँ से देखो एनिमेशन चेंज कर सकते हो, बहुत ज़्यादा एनिमेशन मिलता है। नॉर्मल फ़ोन में यार ऐसा एनिमेशन नहीं मिलता। इस एप्लीकेशन को यूज़ करो, इस तरह के आपको एनिमेशन मिल जाएंगे। और बहुत बड़ा एप्लीकेशन नहीं, मतलब बहुत ही छोटा एप्लीकेशन, बहुत ही कम एमबी का है, तो आपके फ़ोन में आसानी से वर्क करने वाला है। और उसका फ्रेंड्स आपको थोड़ा सा नीचे चलना पड़ेगा। यहाँ पर देखिए वो सब कुछ मैंने आपको बता दिया। टाइम फॉर्मेट, बैटरी सेवर को आप ऑन कर दोगे तो आपका बैटरी बहुत ही कम खर्च होगा। और उसके बाद यहाँ पर देखो रीसेट लॉन्चर, आप यहाँ रीसेट कर सकते हो। और फ्रेंड्स आपको एक चीज़ बताना भूल गया, अगर आप होम बटन पे टच करोगे तो ऑटोमेटिक पूरा का पूरा सिस्टम कट हो जाएगा। तो इसके लिए आपको करना क्या पड़ेगा कि कट ना हो, इसके लिए आपको एप्लीकेशन को ओपन करना पड़ेगा, सेटिंग पे जाना पड़ेगा। यहाँ पर आपको ऊपर ये वाला ऑप्शन मिल रहा है ना, मेक डिफॉल्ट लॉन्चर। देखो यहाँ पर सेटिंग पे जाओ, मेक डिफॉल्ट लॉन्चर, इस पर क्लिक करो और आपको नीचे मिल जाएगा यूनिक लॉन्चर, इस पर आपको क्लिक कर दो। एप्लीकेशन का नाम है यूनिक लॉन्चर। अब देखो होम बटन पर कितना भी टच करोगे ये बिल्कुल भी हटने वाला नहीं है। एक बार सेव हो गया तो भाई सेव हो गया। तो फ्रेंड चलिए बात कर लेते हैं कि अगर इसको हटाना पड़ा तो कैसे हटाएंगे। भाई ये तो परमानेंट से हो गया तो कैसे हटेगा। तो इसके लिए आपको करना क्या पड़ेगा, अपने मोबाइल में सेटिंग को ओपन करना पड़ेगा। देखो मैं ऊपर से सेटिंग ओपन करता हूँ, यहाँ पर आपको डालना पड़ेगा डिफ़ॉल्ट ऐप। डिफ़ॉल्ट ऐप के नाम से एक सेटिंग रहता है, उसको आपको ओपन करना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पर आपको एप्लीकेशन मिल जाएगा, देखो होम ऐप, इस पर क्लिक करो और आपको सिस्टम लॉन्चर पे क्लिक कर देना है, तो आपका नॉर्मल वाला फोन हो जाएगा। तो फ्रेंड चलिए बात कर लेते हैं कि एप्लीकेशन को डाउनलोड कैसे करना है। डाउनलोड करने के लिए आपको प्ले स्टोर ओपन करना पड़ेगा, यहाँ पर डालना पड़ेगा यूनिक लॉन्चर। तो मैं यहाँ पर डाल देता हूँ, देखिए यूनिक, उसके बाद आपको डालना पड़ेगा लॉन्चर, एल ए यू, उसके बाद देखिए यूनिक लॉन्चर। यूनिक लॉन्चर डालेंगे तो ये वाला एप्लीकेशन फर्स्ट पर आपको मिलेगा। इसको डाउनलोड करो और आसानी से यूज करो। आप रेटिंग यहाँ पर देख लो 4.3 की रेटिंग है और 1 लाख लोग इसको डाउनलोड किए हैं। तो यार आप भी डाउनलोड करो और मजे लो। तो चलो मिलते हैं इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।